Okay, so hello everyone, welcome to the 16th lecture of surveying, and in today class I am going to start a new topic, that is compass survey. The compass survey. ये चैप्टर काफ़ी इम्पोर्टेंस है। सबसे पहली बात, इसका मास डिस्ट्रीब्यूशन की यदि हम बात करें तो आपका जो एस एस सी जे ई का मेंस का पेपर होता है उसमें एक क्वेश्चन 20 मार्क्स का पूछता है। 20 मार्क्स का एक क्वेश्चन है जो एवरी ईयर इससे क्वेश्चन आता है, एंड 4 टू 5 मार्क्स है जो ऑब्जेक्टिव में आता है। मतलब टोटल अगर देखा जाए तो 20 टू 25 मार्क्स है जो आपका वेरी करेगा इस चैप्टर से कंपटीशन में, है ना। सो, इस चैप्टर का नाम ही है compass survey, है ना। कंपास क्या होता है? कंपास एक क्या होता है? इंस्ट्रूमेंट होता है। एक क्या होता है? इंस्ट्रूमेंट होता है, जैसा कि इस फिगर में देख सकते हैं। ये क्या है? यही है कंपास, है ना। इसका यूज क्या होता है? हॉरिजॉन्टल एंगल मेजर करने में। कौन सा एंगल मेजर करता है? ये हॉरिजॉन्टल एंगल मेजर करता है, है ना। हम वर्टिकल की बात नहीं करते, क्योंकि हम पढ़ रहे हैं अभी क्या, SURVEYING पढ़ रहे हैं, और SURVEYING में जो भी हम मेजरमेंट करते हैं वो हॉरिजॉन्टल प्लेन में करते हैं। स्टार्टिंग फर्स्ट यूनिट के फर्स्ट lecture में मैंने ये बात बताई थी, है ना। तो इसमें क्या होता है, एक नॉर्थ, एक नॉर्थ पोल होता है और एक क्या होता है, साउथ पोल होता है, है ना। ये, ये जो निडल होता है अगर फ्रीली सस्पेंडेड है तो हमेशा नॉर्थ साउथ में लाई करेगा। अगर कोई अट्रैक्टिव फोर्स इसके सराउंडिंग में नहीं है, attractive forces in the sense of यदि कोई भी मैग्नेटिक मटेरियल नहीं है, है ना, मतलब कोई आयरन सब्सटेंस यदि नहीं है, तो हमेशा क्या होगा, नॉर्थ साउथ में लाई करेगा। तो टोटल जो ये चैप्टर है वो इसी के अबाउट है जो मूव करेगा, है ना। कहने का मतलब है कि हर समय हमें क्या करना होगा, हॉरिजॉन्टल एंगल है जो मेजर करना होगा, हॉरिजॉन्टल एंगल मेजर करना होगा। दो टाइप का सर्वे कंपास हम लोग पढ़ेंगे, एक को बोलेंगे प्रिज्मेटिक कंपास और एक को बोलेंगे SURVEYING compass, है ना। एक को बोलेंगे प्रिज्मेटिक कंपास और एक को बोलेंगे SURVEYING compass. तो ये तो रहा इंस्ट्रूमेंट के बारे में। ये इंस्ट्रूमेंट है जो आपका नॉर्थ साउथ को रेफरेंस लाइन लेकर है जो बाकी एंगल है जो मेजर करता है। रिमेनिंग एंगल को क्या करेगा, नॉर्थ साउथ लाइन को रेफरेंस लाइन लेंगे और उसके रिस्पेक्ट में क्या करेंगे, अदर सर्वे लाइन का एंगल मेजर करेंगे, है ना। जब क्वेश्चन करेंगे तब ये ज़्यादा क्लियर होगा। अभी हम लोग क्या देखने वाले हैं, अभी हम लोग इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी देखने वाले हैं, सबसे पहली बात, है ना। तो ये चैप्टर स्टार्ट, एक नया चैप्टर आज स्टार्ट हो रहा है, तो आप लोग काफ़ी एनर्जेटिक होकर है जो चैप्टर में काफ़ी मन से मतलब ध्यान देना है, और इसको जो भी कंसेप्ट आपको बताया जाएगा वो सारा कंसेप्ट आपका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। तो इसको ध्यान से क्या करना है, सुनना है, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि आप टीचर की बातों को अगर सही से सुनते हैं तो उससे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन एग्जाम में बन जाता है, है ना। अगर केयरफुली आप lecture सुनते हैं तो वो काफ़ी हेल्पफुल होता है एग्जामिनेशन में, खास करके ऑब्जेक्टिव सोल्व करने में, है ना। So let us start the today session.
First of all I am going to discuss important terminology. क्या क्या इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी होगा, टर्म्स होगा, उसको देखेंगे सबसे पहले इस चैप्टर में, है ना। तो सबसे पहला है bearing. सबसे पहला टर्मिनोलॉजी जो मैं बताने जा रहा हूँ, डिस्कस करने जा रहा हूँ, वो है bearing, है ना। Bearing से आप क्या समझते हैं? अगर सिंपल सेंटेंस में बोला जाए, सिंपल भाषा में बोला जाए, सिंपल लैंग्वेज में बोला जाए, तो bearing means angle, bearing means angle. लेकिन SURVEYING के लैंग्वेज में हम क्या बोलते हैं? एंगल को bearing बोलते हैं। SURVEYING के लैंग्वेज में हम लोग एंगल्स को क्या बोलते हैं? Bearing बोलते हैं, है ना। Bearing होता क्या है, है ना। First of all see the definition. कहता है it is a horizontal angle, it is a horizontal angle of a survey line, of a survey line with respect to fixed meridian. किसी फिक्स्ड meridian के रिस्पेक्ट में कोई सर्वे लाइन का जो हॉरिजॉन्टल एंगल होगा उसी को क्या बोलते हैं? Bearing बोलेंगे। आगे पढ़िए, which is measured. कैसे मेजर करेंगे इसको? इन क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन। या तो क्लॉकवाइज में मेजर करेंगे या तो एंटी क्लॉकवाइज में मेजर करेंगे, है ना। या तो क्लॉकवाइज में मेजर करेंगे या एंटी क्लॉकवाइज में मेजर करेंगे। तो ये तो रहा किसके बारे में? Bearing के बारे में। सपोज कीजिए कि आपका एक फिक्स्ड लाइन है। अभी फिक्स्ड, फिक्स्ड meridian क्या होता है अभी हम देखेंगे, तो थोड़ा सा पेशेंस रखिए। सपोज कीजिए कि ये कोई फिक्स्ड लाइन है, ये क्या है? फिक्स्ड लाइन है, है ना। इसको बोल दिए फिक्स्ड लाइन। और ये है जो कोई सर्वे लाइन है, ये जो ओ ए है क्या है? कोई सर्वे लाइन है। ये क्या है? सर्वे लाइन है। ओ ए कोई सर्वे लाइन है और ए है जो फिक्स meridian है, है ना। ये क्या है? फिक्स meridian है। तो इसके रिस्पेक्ट में जो भी एंगल मेजर करेंगे क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, सपोज कीजिए कि वो थीटा है, तो इसी को क्या बोल देंगे? Bearing बोल देंगे, है ना। फिर से मैं रिपीट करता हूँ, सपोज कीजिए कि वो ए क्या है? सर्वे लाइन है, और ये जो वर्टिकल दिख रहा है ये क्या है? फिक्स meridian है। ये क्या है? फिक्स, फिक्स्ड meridian है। अब meridian क्या होता है अभी हम लोग देखेंगे। ये आपका फिक्स meridian है, तो ये फिक्स meridian के रिस्पेक्ट में जो इस सर्वे लाइन का एंगल होगा, जैसे यहाँ पे देख रहे हैं क्लॉकवाइज में, है ना, उसी को क्या बोल देंगे? Bearing बोल देंगे। इसी को क्या बोलते हैं? Bearing बोलते हैं, है ना, bearing बोलते हैं। मैं फिर से बोल रहा हूँ कि जिस तरह से आपने दो यूनिट है जो काफी अटेंशन के साथ सुने हैं, उसी तरह से अटेंशन को कंटिन्यू करना है, है ना। Now move to the next point of discussion, that is meridian, है ना। चूंकि यहाँ एक नया पॉइंट क्या आया था? Meridian, है ना। डेफिनेशन को फिर से रिपीट करता हूँ, it is a horizontal angle of a survey line with respect to a fixed meridian which is measured in clockwise और इन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन। क्लॉकवाइज में भी मेजर कर सकते हैं या और एंटी क्लॉक में भी मेजर कर सकते हैं। इसको क्या बोलेंगे? Bearing बोलेंगे।
नाउ यहाँ पे एक नया टर्म आया था meridian. अभी meridian क्या होता है इसके बारे में सुनिए। कहता है it is the fixed direction. Meridian क्या होता है? It is the fixed direction. ये क्या होगा? फिक्स्ड डायरेक्शन होगा। In terms of which bearing of survey lines are expressed. In terms of which bearings of survey lines are expressed, है ना। ये क्या होगा? एक फिक्स्ड डायरेक्शन होगा। जैसे फिक्स्ड डायरेक्शन क्या हो सकता है? नॉर्थ साउथ हो सकता है। फिक्स्ड डायरेक्शन क्या हो सकता है? नॉर्थ साउथ हो सकता है, है ना। तो उसको क्या बोलेंगे? फर्दर हम देखेंगे कि meridian दो पार्ट में डिवाइड हो जाता है। एक को बोलते हैं true meridian और दूसरे को बोलते हैं magnetic meridian, है ना। Meridian फर्दर दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगा, एक को बोलेंगे true meridian और एक को बोलेंगे magnetic meridian, है ना। सो meridian क्या होता है? एक फिक्स्ड डायरेक्शन होता है। सबसे पहली बात meridian होता क्या है? एक it is a fixed direction in terms of which bearing of survey line expressed. In terms of which, जिसके रिस्पेक्ट में या जिसके टर्म में हम लोग क्या करते हैं, bearing लाइन को एक्सप्रेस करते हैं, bearing लाइन को एक्सप्रेस करते हैं। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट ऑफ डिस्कशन क्या है? फर्स्ट हम लोग देखेंगे true meridian. मैं बोला अभी कि meridian को दो पार्ट में डिवाइड करने वाले हैं, true meridian और magnetic meridian. So first I am going to discuss that is terminology number third, true meridian. True meridian क्या होगा? It is the line joining, it is the line joining the true north, true north comma true south and, and an arbitrary point, let us say A, an arbitrary point A on the earth surface, on the earth surface. अगर नहीं समझ में आता है तो बहुत अच्छी बात है, फिगर से समझेंगे, है ना। एक क्या है आपका नॉर्थ पोल है, ये आपका अर्थ सरफेस हो गया, और एक क्या हो गया, नॉर्थ पोल हो गया, है ना। इसको बोलते हैं नॉर्थ पोल और इसको क्या बोलेंगे, साउथ पोल। ये क्या है, साउथ पोल। चलिए, एक नॉर्थ पोल एक साउथ पोल। अब डेफिनेशन को पढ़िए। It is the line joining, it is the line joining, कहाँ कहाँ से लाइन पास करने वाला है, ट्रू नॉर्थ ट्रू साउथ, मतलब यहाँ से पास करेगा, है ना, यहाँ से पास करेगा, काफी केयरफुली सुनना है। ट्रू नॉर्थ ट्रू साउथ, है ना, true south and arbitrary point, कोई एक रैंडम पॉइंट ले लीजिए। लेट अस सपोज यहाँ पे एक पॉइंट ले लेते हैं अर्थ सरफेस पे, अर्थ सरफेस पे कौन सा पॉइंट ले लें, ए ले लेते हैं, एक पॉइंट ले लेते हैं, कौन सा, ए। चलो मैं इसको अच्छे से लिखता हूँ।
इस पॉइंट को मैं ए बोल देता हूँ, क्या बोल दूँ इसको, एक पॉइंट यहाँ पे ले रहे हैं क्या, ए है ना, ए। अब पढ़िए क्या बोलता है, कहता है कि कहाँ से पास करेगा, ट्रू नॉर्थ, तो ये हो गया टी एन, ट्रू नॉर्थ को टी एन बोल देते हैं, ट्रू साउथ को टी एस बोल देते हैं, है ना। तो ट्रू नॉर्थ से पास करेगा, ट्रू साउथ से पास करेगा, और कोई आर्बिट्री पॉइंट जो अर्थ सरफेस पर लाई करेगा वहाँ से पास करेगा। तो मान लेते हैं कि कोई पॉइंट क्या है, ए है, जो यहाँ पे लाई कर रहा है अर्थ सरफेस पे। अब एक लाइन ड्रॉ कीजिए, यहाँ से, यहाँ से एक लाइन ड्रॉ कीजिए, तो अर्थ सरफेस पे जो भी हम लाइन ड्रॉ करेंगे वो क्या होगा, लाइन कर्व होगा, ये तो पहले से पता है। जो भी हम लाइन ड्रॉ करेंगे अर्थ सरफेस पे वो लाइन क्या होगा, कर्व होगा, है ना, वो क्या होगा, कर्व होगा। तो देखिए ट्रू नॉर्थ से एक लाइन पास कीजिए, यहाँ से चलना स्टार्ट किया, आगे बढ़ें, आगे बढ़ें, कहाँ पहुँच गए, ट्रू साउथ पे पहुँच गए। ट्रू नॉर्थ कोई आर्बिट्री पॉइंट ए, उसके बाद ट्रू साउथ। तो ये जो लाइन ड्रा किए हैं इसी को क्या बोलते हैं, true meridian. इसी को क्या बोलेंगे, true meridian, जैसे कि यहाँ पे लिखा है। तो ये जो लाइन है इसी को क्या बोल दिए, true meridian. अगर नहीं दिख रहा है तो मैं लिख देता हूं, इसी को बोल देंगे true meridian, true meridian. बहुत अच्छा, अब आगे बढ़िए। Now next one is true bearing. अब ये true bearing क्या होगा, कहता है ऑल bearings, ऑल bearings, ये सब डेफिनेशन काफी इंपॉर्टेंस है, इंपॉर्टेंट है। All bearing measured of survey lines with respect to true meridian, with respect to true meridian in clockwise direction, in clockwise direction is called true bearing. इसको क्या बोलेंगे, true bearing. कोई भी सर्वे लाइन का हॉरिजॉन्टल एंगल यदि आप true meridian के रिस्पेक्ट में मेजर करते हैं, किस डायरेक्शन में, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, किस डायरेक्शन में, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, तो उस एंगल को क्या बोलेंगे, true bearing बोलेंगे। उसको क्या बोलेंगे, true bearing. Once again I am repeating, कहता है all bearing measures of survey line, किसी भी लाइन का bearing आप यदि true meridian के रिस्पेक्ट में मेजर कर रहे हैं, true meridian के रिस्पेक्ट में मेजर कर रहे हैं, किस डायरेक्शन में, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, तो उसी को क्या बोल देंगे, true bearing बोल देंगे। All bearing measure of a survey line with respect to true meridian in clockwise direction is called true Bearing, इसको शॉर्ट में टीबी लिखेंगे, है ना। It is a constant quantity of a survey line, है ना। ये क्या होता है, ये हमेशा एक मतलब किसी भी प्लेस पे डिपेंड नहीं करता, चाहे आप इंडिया में मेजर करें, चाहे आप ऑस्ट्रेलिया में मेजर करें, किसी भी कंट्री में आप मेजर करें, जो ट्रू Bearing होगा वो चेंज नहीं होगा, वो कभी भी चेंज नहीं होगा किसी भी सर्वे लाइन का। So it is a constant quantity, मतलब किसी भी सर्वे लाइन का क्या होगा, ये हमेशा कांस्टेंट होगा, कोई प्लेस पे डिपेंड नहीं करेगा, है ना। तो वेरी क्या करेगा, magnetic bearing, जो हम आगे देखने वाले हैं। Next way, next point of discussion is magnetic meridian. Magnetic meridian, है ना, ये क्या होगा, कहता है इट इज द डायरेक्शन, ये क्या होगा, एक डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करेगा। Magnetic meridian क्या होगा, एक डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करेगा, indicated by, indicated by a freely suspended and balanced magnetic needle. Needle, magnetic needle हम लोग देख चुके हैं। Provided there is no local attractive forces present, है ना, no local attractive forces present. अब सुनिए ध्यान से क्या कह रहा है, ये क्या कह रहा है, ये बोल रहा है कि आप मैग्नेटिक नीडल को क्या कीजिए, फ्रीली सस्पेंडेड कर दीजिए, है ना, फ्रीली सस्पेंडेड कर दीजिए। आपने क्या किया, छोड़ दिया, है ना, उसका क्या होगा, एक फिक्स डायरेक्शन होगा, उसका क्या होगा, एक फिक्स डायरेक्शन में वो क्या होगा, जैसे इस तरह से रोटेट करेगा, इस तरह से रोटेट करेगा, उसके बाद क्या होगा, एक फिक्स डायरेक्शन में क्या हो जाएगा, शांत हो जाएगा, एक फिक्स डायरेक्शन में क्या हो जाएगा, स्थिर हो जाएगा, है ना। तो ये जो डायरेक्शन जि, जिस डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करेगा मैग्नेटिक नीडल, जिस डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करेगा उसी को क्या बोल देंगे, magnetic meridian बोल देंगे। उस डायरेक्शन को क्या बोलेंगे, magnetic meridian बोल देंगे। बट प्रोवाइडेड कंडीशन क्या है, वहां पे कोई भी अट्रैक्टिव फोर्स नहीं होना चाहिए। अभी अट्रैक्टिव फोर्सेस क्या हो सकता है, कोई भी मैग्नेट सबस्टांस हो सकता है, आयरन सबस्टांस हो सकता है, जैसे रेलवे लाइन हो गया, वो क्या हो गया, मैग्नेटिक सबस्टांस है, है ना। क्योंकि अगर कोई मैग्नेटिक सबस्टांस कंपास के निकट में रहेगा तो हमारा नीडल क्या हो जाएगा, डिफ्लेक्ट कर जाएगा, मतलब उसमें एरर इंट्रोड्यूस हो जाएगा, है ना। तो यही बोल रहा है कि it is direction indicated by freely suspended and balanced magnetic needle provided there is no local attractive forces present. कोई भी लोकल अट्रैक्टिव फोर्सेस नहीं होना चाहिए। अभी लोकल अट्रैक्टिव फोर्सेस क्या-क्या हो सकते हैं, मैग्नेटिक सबस्टांस हो सकता है, आयरन सबस्टांस हो सकता है, क्योंकि इसके कारण क्या हो सकता है, नीडल हमारा डिफ्लेक्ट कर जाएगा, इसलिए प्रेजेंट नहीं होना चाहिए, है ना, ठीक है। तो कोई भी लोकल अट्रैक्टिव फोर्सेस यदि नहीं प्रेजेंट है और उस स्थिति में हमारा जो डायरेक्शन रिप्रेजेंट करता है मैग्नेटिक नीडल, उसी को हम क्या बोल देंगे, magnetic meridian बोल देंगे। दैट्स ऑल। अभी देखेंगे फिगर से, it is not a constant quantity, it is not, important point is it is not a constant quantity. ये कांस्टेंट क्वांटिटी नहीं है, क्यों? क्योंकि ये प्लेस प्लेस क्या करेगा, वेरी करेगा, ये प्लेस प्लेस क्या करेगा, वेरी करेगा। नहीं, सपोज कीजिए किसी प्लेस पे बहुत ज्यादा आयरन सबस्टांस मिल गया, है ना, बहुत ज्यादा मैग्नेटिक सबस्टांस है, तो वहां पे क्या होगा, ज्यादा डिफ्लेक्शन होगा उसका मैग्नेटिक नीडल का, है ना, तो वहां पे एरर ज्यादा इंट्रोड्यूस हो जाएगा, है कि नहीं। तो ये क्या करेगा, वेरी करेगा। It is not constant quantity. Next point of discussion is magnetic bearing. Next point of discussion is magnetic bearing. इसको रिप्रेजेंट करते हैं एमबी से। अब magnetic bearing क्या होगा, the horizontal angle which survey lines makes with the magnetic meridian is called magnetic bearing, है कि नहीं, इज कॉल्ड magnetic bearing. जैसे कि ट्रू Bearing में क्या था, ट्रू Bearing में था कि आपका true meridian से क्लॉकवाइज में एंगल मेजर करते थे, लेकिन यहाँ पे क्या करेंगे, कोई भी सर्वे लाइन का एंगल मेजर करेंगे आपका मैग्नेटिक नॉर्थ के हेल्प से, मैग्नेटिक नॉर्थ के हेल्प से, है ना, मैग्नेटिक नॉर्थ के रिस्पेक्ट में, यानी magnetic meridian के रिस्पेक्ट में जो भी एंगल आएगा उसी को क्या बोल देंगे, magnetic bearing बोल देंगे, है ना। अभी फिगर से ज़्यादा क्लियर होगा। अब देखिए ओवरऑल कंक्लूजन पे हम लोग पहुंच गए हैं। यहाँ पे देखिए ये क्या है, ट्रू नॉर्थ है, ये क्या है, ट्रू नॉर्थ है, ये आपका क्या है, ट्रू नॉर्थ है, ये आपका मैग्नेटिक नॉर्थ है। क्योंकि निडल जिस किसी भी प्लेस पे अगर वो स्थिर होगा तो एक पोल उसका मैग्नेटिक नॉर्थ को रिप्रेजेंट करेगा, दूसरा मैग्नेटिक साउथ को रिप्रेजेंट करेगा। जैसे यहाँ पे देखिए ये आपका क्या है, ये क्या है, मैग्नेटिक साउथ है, एम एस, और ये क्या है, ट्रू साउथ है, टी एस, और यहाँ पे क्या है, ट्रू नॉर्थ है, टी एन, टी एन है, और ये क्या हो गया, एम एन हो गया, मैग्नेटिक नॉर्थ हो गया, एम एन हो गया, ठीक है। अब देखिए ए बी क्या है, कोई सर्वे लाइन है, ए बी क्या है, कोई सर्वे लाइन है, है ना, ए बी क्या है, कोई सर्वे लाइन है। सबसे पहली बात, ये जो एम एन वाला लाइन है, एम एन और एम एस को जो मिला रहा है, ए वाला लाइन है ना, ए वाला लाइन, इसको क्या बोल देंगे, magnetic meridian बोल देंगे। देखिए ये क्या हो गया, magnetic meridian हो गया। मतलब मैग्नेटिक, magnetic meridian क्या हो गया, it is line joining magnetic north, magnetic south and कोई आर्बिट्री पॉइंट, यानी आर्बिट्री पॉइंट। यहाँ पे आर्बिट्री पॉइंट क्या है, ए है, है ना, तो इसको क्या बोल दिए, magnetic meridian बोल दिए, ठीक है। true meridian क्या हो गया, ट्रू नॉर्थ, ट्रू साउथ और कोई आर्बिट्री पॉइंट ए, ये तीनों पॉइंट को मिलाने वाला लाइन को क्या बोल दिए, true meridian बोल दिए। बहुत अच्छा, आगे बढ़ते हैं। अब देखिए कोई, कोई सर्वे लाइन ए बी है, कोई सर्वे लाइन क्या है, ए बी है, है ना। अब एक बार एंगल हम मेजर कर रहे हैं ट्रू नॉर्थ के रिस्पेक्ट में, जैसे यहाँ पे देखिए ए वाला एंगल, ए वाला, तो ये क्या रिप्रेजेंट करेगा, ट्रू Bearing को रिप्रेजेंट करेगा। किसको रिप्रेजेंट करेगा, ट्रू Bearing को रिप्रेजेंट करेगा। सेम ही सर्वे लाइन को, सेम ही सर्वे लाइन ए बी का यदि हम मैग्नेटिक नॉर्थ के रिस्पेक्ट में रिप्रेजेंट करते हैं, मेजर करते हैं, इसका मैं कलर चेंज कर देता हूं, अब समझ में आएगा। ए है ना, ये किसके रिस्पेक्ट में मेजर किए हैं, ये किसके रिस्पेक्ट में मेजर किए हैं, ए मेजर किए हैं मैग्नेटिक नॉर्थ, मैग्नेटिक नॉर्थ के रिस्पेक्ट में, मैग्नेटिक नॉर्थ के रिस्पेक्ट में, है ना। तो इसको क्या बोल दिए, magnetic bearing बोल दिए। क्लियर है।
बहुत सिंपल है। मैग्नेटिक ट्रू नॉर्थ के रिस्पेक्ट में यदि किसी सर्वे लाइन का हम bearing मेजर करते हैं तो उसको ट्रू bearing बोलेंगे। मैग्नेटिक नॉर्थ के रिस्पेक्ट में किसी सर्वे लाइन का bearing मेजर करेंगे तो उसको हम magnetic bearing बोलेंगे। उसको क्या बोलेंगे? Magnetic bearing बोलेंगे। It's very simple, इस पर बहुत सारा क्वेश्चन करना है, इसलिए टेंशन नहीं लेना है, है ना। सो magnetic bearing क्या होता है? हॉरिजॉन्टल एंगल, ये भी क्या होगा? हॉरिजॉन्टल एंगल को रिप्रेजेंट करेगा। Which survey line makes with the magnetic meridian. जैसे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या है? Magnetic meridian है जो एंगल बना रहा है, है ना। चलो मैं नाम देता हूँ, थोड़ा ज़्यादा क्लियर होगा। जैसे इसको नाम मैं अल्फा देता हूँ और इसको नाम मैं बीटा देता हूँ, है ना। तो बीटा इस सर्वे लाइन का क्या है? हियर लिख देता हूँ, हियर बीटा क्या है? बीटा है जो true meridian है, ट्रू bearing है। बीटा क्या है? True bearing of, of survey line A B, ठीक है। अल्फा क्या है? अल्फा क्या है? अल्फा आपका है magnetic bearing, magnetic bearing of, of, of survey line A B. अब तो क्रिस्टल क्लियर है, अब क्रिस्टल क्लियर है। Now move to the next one. Now, now I am going to discuss designation of bearing. Bearing को कैसे नामकरण किया गया है, है ना, मतलब किस बेसिस पे bearing का नामकरण किया गया है। तो bearing को दो तरीके से हम लोग नामकरण कर सकते हैं, है ना। Designation ऑफ bearing कैसे डेजिग्नेट करेंगे, तो फर्स्ट है जिसको बोलते हैं होल सर्किल bearing सिस्टम। पहला क्या है, मतलब जो भी हम bearing मेजर करेंगे उसको दो तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, दो तरीके से नोटेशन दे सकते हैं उसका, है ना। जो फर्स्ट है होल सर्किल bearing सिस्टम है, है ना। Bearing जो मेजर करेंगे फर्स्ट सिस्टम क्या है, whole circle bearing system, WCB, short में क्या बोलेंगे इसको, WCB system. और इसको बोलते हैं एजीमुथल सिस्टम। क्या बोलते हैं, एजीमुथल सिस्टम। तो कोई WCB system बोले या एजीमुथल सिस्टम बोले, बोथ आर सेम, दोनों क्या है, सेम है, है ना। तो bearing को मेजर करने का दो तरीका है, एक को बोलते हैं होल सर्किल bearing सिस्टम, दूसरे को बोलते हैं क्वाड्रेंटल bearing सिस्टम, जो हम आगे देखेंगे, है ना, जो हम अभी देखने वाले हैं थोड़ा देर में। तो पहला इसका नामकरण है the whole circle bearing system. ये क्या बोलता है, किसको बोलेंगे होल सर्किल bearing सिस्टम, इसमें क्या क्या होता है इसके बारे में हम लोग देखते हैं। First point I have written here, कहता है इन दिस सिस्टम, इस सिस्टम में the bearing of survey line measured from north in clockwise direction, है ना। हमेशा किससे मेजर करेंगे, हमेशा नॉर्थ डायरेक्शन से मेजर करेंगे, हमेशा नॉर्थ डायरेक्शन, डायरेक्शन से मेजर करेंगे, है ना। हमेशा किस डायरेक्शन से मेजर करेंगे, नॉर्थ डायरेक्शन से मेजर करेंगे। किस डायरेक्शन में, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में।
Second point, the range of WCB lies between 0 degree to 360 degree. ये सब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है आपका, सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ये सब एग्जाम में पूछता है। पूछेगा कि होल सर्किल Bearing सिस्टम कितने कितने डिग्री के बीच लाई करता है, तो क्या याद रखेंगे, 0 डिग्री से 360 डिग्री तक, 0 डिग्री से 360 डिग्री तक, टेस्ट में भी दूंगा क्वेश्चन में, है ना। थर्ड पॉइंट कहता है prismatic compass and a theodolite observe the bearing in WCB system. वाह क्या बात है, है ना। जो आपका प्रिज्मेटिक कंपास है वो किस सिस्टम में Bearing को मेजर करता है, वो आपको होल सर्किल Bearing सिस्टम में मेजर करेगा। दो टाइप का कंपास हमें पढ़ना है आपका, एक प्रिज्मेटिक कंपास, दूसरा SURVEYING COMPASS। तो आपका जो प्रिज्मेटिक कंपास होगा वो Bearing किसमें मेजर करेगा, WCB system में मेजर करेगा, WCB system में मेजर करेगा। अब देखिए पूरा फोकस है जो आप इस फिगर पे लगाइए, पूरा फोकस है जो इस फिगर पे लगाइए। यहाँ पे क्या है, ये नॉर्थ है, ये साउथ है, ये ईस्ट है, ये वेस्ट है। टोटल को हम चार क्वाड्रेंट में डिवाइड किए हैं। ये आपका फर्स्ट क्वाड्रेंट हुआ, ये आपका सेकंड क्वाड्रेंट हुआ, ये आपका थर्ड क्वाड्रेंट हुआ और ये आपका फोर्थ क्वाड्रेंट हुआ, ये आपका फोर्थ क्वाड्रेंट हुआ, है ना, ये आपका फोर्थ क्वाड्रेंट हुआ, ठीक है। जो क्वाड्रेंट आप, आप, अ, वहाँ कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में पढ़ते होंगे, इसका अपोजिट होता था, इसका अपोजिट होता था, है ना। वहाँ पे कुछ ऐसा पढ़े होंगे कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री मैथमेटिक्स में टेंथ या ट्वेल्थ में, इसको फर्स्ट बोले थे, इसको सेकंड बोले थे वहाँ पे, यहाँ पे थर्ड बोले थे मैथमेटिक्स में, इसको फोर्थ बोले थे, है ना। ऐसा क्यों बोले थे, ऐसा क्यों बोले थे, व्हाट इज द रीजन? क्योंकि इस केस में एंगल है जो एंटी क्लॉकवाइज मेजर करते थे, इस केस में एंगल एंटी क्लॉकवाइज में मेजर करते थे मैथमेटिक्स में, है ना। लेकिन हमारा SURVEYING क्या है, उसका उल्टा है, उसका उल्टा है, है ना। यहाँ पे क्लॉकवाइज में मेजर कर रहे हैं, इसलिए कोऑर्डिनेट भी क्या हो गया, चेंज हो गया। कोऑर्डिनेट है जो फर्स्ट इसको बोले, सेकंड इसको बोले, थर्ड इसको बोले, फोर्थ इसको बोले, है ना। इसलिए कंफ्यूज नहीं होना है। आप लोग पता चले मैथ में पढ़े कुछ और हैं तो यहाँ पे आप कंफ्यूज हो जाएंगे, इसीलिए मैं यहाँ पे क्लियर कर दिया। ना इसको रिमूव कर देता हूँ, ये हमारे काम का चीज़ नहीं है, मैथमेटिक्स का पार्ट है, बस आप कंफ्यूज नहीं हो इसके लिए मैं इसको एक्सप्लेन कर दिया। नाउ अब फोकस कीजिए इस पिक्चर पे। यहाँ पे चार टाइप का सर्वे लाइन है, चार टाइप का सर्वे लाइन है। एक आपका ए बी है, देखिए यहाँ पे एक आपका ए बी है, दूसरा ए सी है जो कि सेकंड क्वाड्रेंट में है, तीसरा ए डी है जो थर्ड क्वाड्रेंट में है, और चौथा एफ है जो फोर्थ क्वाड्रेंट में है, ठीक है, फोर्थ क्वाड्रेंट में। बहुत अच्छा, अब देखिए, बहुत अच्छा। अब, अब देखिए यहाँ पे जो WCB में ए बी, ए बी को ध्यान से देखिए, ए बी का तो एंगल क्या है, थीटा वन है, एंगल क्या है, थीटा वन है, नहीं, ए बी का एंगल क्या है, थीटा वन है, थीटा वन है, ए बी का एंगल क्या है, थीटा वन है। तो यहाँ पे लिख देते हैं थीटा वन, थीटा वन हो गया। चलिए एसी क्या है, थीटा टू है, एसी का क्या है, थीटा टू है, थीटा टू हो गया। एडी देखिए थीटा थ्री, यहाँ से स्टार्ट हुआ, सब किसके रिस्पेक्ट में लेना है, किसके रिस्पेक्ट में लेना है, यही ध्यान रखना है आपको, नॉर्थ के रिस्पेक्ट में। सब एंगल किस रिस्पेक्ट में मेजर करेंगे, WCB में, नॉर्थ के रिस्पेक्ट में मेजर करेंगे, नॉर्थ के रिस्पेक्ट में मेजर करेंगे। तो ये हो गया थीटा थ्री, इसको क्या बोलते हैं, थीटा थ्री बोल देते हैं। एंड लास्ट वन एडी है, इसको क्या बोल देते हैं, थीटा फोर, थीटा फोर है ना, थीटा फोर। देख लीजिए ये थीटा वन हो गया, ये थीटा टू हो गया, ये थीटा थ्री हो गया और ये थीटा फोर हो गया। ये क्या हो गया, थीटा फोर हो गया, है ना। चलिए अब देखिए रेंज बता सकते हैं क्या, रेंज बता सकते हैं, रेंज बता सकते हैं, ऑफ कोर्स बता सकते हैं यार, ऑफ कोर्स बता सकते हैं। थीटा वन का रेंज क्या होगा बताइए, थीटा वन को ध्यान से देखिए, है ना। थीटा वन कहाँ से कहाँ तक वेरी कर सकता है, है ना, जीरो से नाइन्टी डिग्री, जीरो से कहाँ तक, नाइन्टी डिग्री, है ना। तो ये हो गया zero degree to ninety degree, zero degree to ninety degree, ठीक है। अब सर्वे लाइन एसी को देखिए, एसी को देखिए ध्यान से, थीटा टू कहाँ से कहाँ तक वेरी कर सकता है बताइए, थीटा कहाँ से कहाँ तक वेरी कर सकता है, यहाँ से स्टार्ट होगा और ज़्यादा ज़्यादा यहाँ तक जा सकता है, तो क्या होगा, मतलब थीटा टू, थीटा टू आपका इस क्वाड्रेंट में है, सेकंड क्वाड्रेंट में, तो 90 डिग्री से 180 डिग्री तक, 90 डिग्री से कितना तक, 180 डिग्री तक, है ना, 180 डिग्री तक। तो ये हो गया 90 डिग्री टू 180 डिग्री, 180 डिग्री, ठीक है। अभी बताइए थीटा थ्री बताइए, थीटा, थीटा थ्री कहाँ तक जा सकता है, थीटा थ्री आपका जा सकता है 180 डिग्री टू 270 डिग्री तक, है ना। सर्वे लाइन एडी है जो कहाँ पे है, फोर्थ थर्ड क्वाड्रेंट में है, किस क्वाड्रेंट में है, थर्ड क्वाड्रेंट में है, है ना। सर्वे एडी है जो किस क्वाड्रेंट में है, थर्ड क्वाड्रेंट में है। तो थर्ड क्वाड्रेंट कहाँ से कहाँ तक वेरी कर सकता है, 180 डिग्री से लेके 270 डिग्री तक, है ना, 180 डिग्री से लेके 270 डिग्री तक, ठीक है। अब देखिए एफ, एफ को ध्यान से देखिए, सर्वे लाइन जो एफ है वो फोर्थ क्वाड्रेंट में है, तो फोर्थ क्वाड्रेंट कहाँ से कहाँ तक वेरी करेगा, 270, 270 से लेके कहाँ तक, 270 से कहाँ तक वेरी करेगा, 360 तक, 270 डिग्री टू Three sixty degree, three sixty degree है कि नहीं, 270 टू 360 डिग्री, यही होगा ना रेंज, तो यही होगा ना। फिर से मैं रिपीट करता हूँ, सर्वे लाइन ए आप ए बी है जो आपका फर्स्ट क्वाड्रेंट में, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में जो थीटा का वैल्यू होगा, bearing का वैल्यू होगा, वो कहाँ से कहाँ तक वेरी करेगा, 0 डिग्री से स्टार्ट होगा और कहाँ तक जाएगा, 0 डिग्री से स्टार्ट होगा और 90 डिग्री तक जाएगा, यहाँ तक जाएगा, यहाँ से स्टार्ट होगा और यहाँ तक जाएगा, तो 0 से 90 हो गया, है कि नहीं। नेक्स्ट थीटा टू, थीटा टू क्या है, थीटा टू bearing है एसी का, एसी सर्वे लाइन का, है ना, और एसी सर्वे लाइन क्वाड्रेंट 2 में लाई कर रहा है, क्वाड्रेंट 2 में लाई करता, कर रहा है, तो इसका रेंज क्या हो सकता है, 90 डिग्री से 180 डिग्री तक हो सकता है, क्योंकि ये तो 90 डिग्री था, ये 180 डिग्री था, तो 90 डिग्री से 180 डिग्री के बीच वेरी करेगा, है ना, 90 डिग्री से 180 डिग्री वेरी करेगा। उसी तरह से एडी क्या होगा, 180 से 270 वेरी करेगा। उस तरह से ए एफ क्या होगा, 270 से 360 वेरी करेगा। इसीलिए तो बोला था कि जो होल सर्किल bearing सिस्टम है उसका रेंज कहाँ से कहाँ लाई करता है, 0 डिग्री से 360 डिग्री तक, है ना, 0 डिग्री से 360 डिग्री तक। यहाँ पे मैं लिखाया हूँ, है ना, यहाँ पे लिखाया हूँ, मतलब जो WCB का वैल्यू लाई करेगा वो आपका 0 डिग्री से 360 डिग्री तक, 360 डिग्री तक, है कि नहीं। ऑब्जेक्टिव में न जाने कितने बार एग्जाम में पूछा है, ठीक है, 0 डिग्री से 360 डिग्री तक। Now move to the next one, move to the next one. Second system is, second system is quadrantal bearing system, quadrantal bearing system, WCB system समझ गए, WCB system तो आ गया ना। अब क्वाड्रेंटल bearing सिस्टम देखिए, सेकंड, सेकंड जो हम bearing को मेजर करेंगे वो किस सिस्टम में मेजर करेंगे, QBS सिस्टम में, quadrantal bearing system, QBS system. इसका एक नाम और है, जैसे आप लोगों का क्या होता है कॉलेज में कोई और नाम होता है, घर में कोई और नाम होता है, है ना, तो इस तरह से इसका दूसरा नाम है reduced bearing system, RBS, reduced bearing system RBS, है ना, आरबी सिस्टम और QB system, है ना, और QB सिस्टम, और QB system, quadrantal bearing system QB system बोले या फिर reduced bearing system RB system बोले, है ना। होल सर्किल bearing हम लोग देख चुके। सेकंड क्या है, QB सिस्टम। इसमें क्या करते हैं, कहता है in quadrantal bearing system, system bearing of a survey line is always measured eastward और वेस्टवर्ड। या तो हम पूर्व, पूर्व की ओर मेजर करेंगे या तो पश्चिम की ओर मेजर करेंगे, है ना। ऑलवेज मेजर्ड ईस्टवर्ड और westward from north and south, whichever is nearer, whichever is nearer. This is most important point, है ना। अभी तक हम लोग डब्ल्यू, WCB में क्या देख रहे थे, हमेशा हम लोग क्लॉकवाइज में ही मेजर करते थे, है ना, और किसके रिस्पेक्ट में, नॉर्थ के रिस्पेक्ट में। लेकिन WCB सिस्टम बोलता है कि ऐसा नहीं है, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। आप किसी भी सर्वे लाइन का या तो क्लॉकवाइज मेजर कर लीजिए, मतलब या तो ईस्ट वार्ड मेजर कर लीजिए, ये क्या हो गया ईस्ट हो गया, ये क्या हो गया वेस्ट हो गया, ये क्या हो गया नॉर्थ हो गया, ये आपका साउथ हो गया। तो या तो ईस्ट वार्ड मेजर कर लीजिए, ईस्ट वार्ड मतलब ईस्ट की ओर एंड वेस्ट वार्ड मतलब वेस्ट की ओर, मतलब या तो आप ईस्टवर्ड मेजर कर लीजिए या वेस्टवर्ड मेजर कर लीजिए, इस बात पे डिपेंड करेगा कि कौन निकट है, कौन निकट है। Whichever is nearer, whichever is nearer. So in quadrantal bearing system bearing of a survey line is always measured eastward और westward from north and south. आप नॉर्थ से भी मेजर कर सकते हैं और साउथ से भी मेजर कर सकते हैं, है ना। अब किससे मेजर करेंगे ये इस बात पे डिपेंड करेगा कि कौन निकट है, मतलब किससे थीटा का वैल्यू कम आ रहा है, किससे थीटा का वैल्यू कम आ रहा है, इस बात पे डिपेंड करेगा। जैसे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपका जो सर्वे लाइन क्या है, ए बी है, सर्वे लाइन ए बी है। ए बी किस क्वाड्रेंट में है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में है। इसको फर्स्ट बोले थे, इसको सेकंड बोले थे, इसको थर्ड बोले थे और इसको फोर्थ बोले थे, है ना। तो ए बी किस क्वाड्रेंट में है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में, है ना, फर्स्ट क्वाड्रेंट में। तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में है और इसका मान लेते हैं कि आपका जो bearing क्या है, अल्फा है। इसका bearing क्या है, अल्फा है, है ना। तो अल्फा देखिए नॉर्थ, नॉर्थ से निकट आएगा या साउथ से निकट आएगा, ऑब्वियस है यार नॉर्थ से निकट आएगा। नॉर्थ से क्या है, निकट आएगा, है ना, नॉर्थ से निकट आएगा, क्योंकि यही मूव, इतना ही मूव करना पड़ेगा ना। नॉर्थ से क्या आएगा, निकट आएगा, नॉर्थ से निकट आएगा। तो ए बी क्या हो गया आपका, अल्फा हो गया, है ना। अब इसको रिप्रेजेंट कैसे करेंगे, रिप्रेजेंट देखिए नॉर्थ से स्टार्ट हुआ है और ईस्ट की ओर जा रहा है। ध्यान से देखिए अल्फा को, ये नॉर्थ से स्टार्ट हो रहा है और ईस्ट की ओर मूव कर रहा है, ईस्ट की ओर मूव कर रहा है। तो लिखेंगे नॉर्थ, नॉर्थ और उसके बाद एंगल, एंगल क्या है आपका, अल्फा, और किधर की ओर जा रहा है, ईस्ट की ओर। बहुत सिंपल है। तो ये इसका क्या हो गया, नामकरण हो गया, एन अल्फा ईस्ट। जब क्वेश्चन करेंगे तो और क्लियर होगा। इस किस क्वाड्रेंट में लाई करेगा, फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई करेगा, फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई करेगा, या फिर फर्स्ट क्वाड्रेंट को हम नॉर्थ एनी क्वाड्रेंट भी बोलते हैं। फर्स्ट क्वाड्रेंट का एक और नाम क्या है बताइए, नॉर्थ ईस्ट क्वाड्रेंट। नहीं, फर्स्ट क्वाड्रेंट को क्या बोल सकते हैं, N E, north east quadrant, N E quadrant, ठीक है। सेकंड देखिए एसी, एसी देखिए किससे निकट होगा, है ना, ये साउथ से इसको अगर मेजर करें तो निकट होगा। जैसे देखिए ये हो गया, ये क्या है, बीटा है। तो क्या लिखेंगे बताइए, किधर से स्टार्ट हुआ है, किधर से स्टार्ट हुआ, साउथ से स्टार्ट हुआ ना, साउथ से हमारा एरो है जो स्टार्ट हुआ है। तो सबसे पहले क्या लिखेंगे, एस, उसके बाद एंगल, एंगल क्या है, बीटा, उसके बाद किस डायरेक्शन में जा रहा है, ईस्ट के डायरेक्शन में, तो ईस्ट। बहुत सिंपल है, सब क्वेश्चन है अपने आप में, बहुत सा क्वेश्चन करने वाले हैं इस पे। एडी देखिए, एडी देखिए, एडी देखिए, एडी क्या है, साउथ से स्टार्ट हुआ है और किस डायरेक्शन में जा रहा है, ये वेस्ट डायरेक्शन में जा रहा है, ये वेस्ट डायरेक्शन में जा रहा है। क्यों? क्योंकि एडी का जब हम bearing मेजर करेंगे तो साउथ से निकट होगा, है ना, साउथ से निकट होगा। नॉर्थ से मेजर करने जाएंगे तो क्या हो जाएगा, काफी बड़ा हो जाएगा। इसलिए हम किससे मेजर करेंगे, साउथ से मेजर करेंगे, है ना। साउथ से क्या होगा, निकट होगा, मतलब कम वैल्यू देगा थीटा का।
तो ये आपका क्या हो गया, साउथ से हो गया, है ना। तो यहाँ पे देख रहे हैं क्लॉकवाइज भी हो सकता है, एंटी क्लॉकवाइज भी हो सकता है, जो निकट आ जाए वही हमें लेना है। अगर इसको हम Bearing सिस्टम में लिखेंगे, QBS सिस्टम में, तो क्या लिखेंगे, साउथ से स्टार्ट हुआ है और वेस्ट की ओर गया है, तो एस, उसके बाद एंगल क्या है, थीटा है, और किस डायरेक्शन में गया है, वेस्ट डायरेक्शन में गया है। बहुत सिंपल है। आगे बढ़िए, एफ की बात करते हैं आप। एफ देखिए, एफ किधर से निकट पड़ेगा, नॉर्थ से जब मेजर करेंगे तो निकट पड़ेगा, नॉर्थ से जब मेजर करेंगे तो क्या होगा, निकट पड़ेगा, है ना, निकट पड़ेगा। जैसे देखिए ये हो गया, तो हम नॉर्थ से स्टार्ट किए हैं और वेस्ट की ओर गए हैं, तो नोटे-, नो-, नोटेशन क्या होगा एफ का, एन एन फाई फाई, और किस डायरेक्शन में, वेस्ट डायरेक्शन में, तो डब्लू। बहुत सिंपल है। फिर से रिपीट कर दूं, फिर से रिपीट कर देता हूं। ए बी का क्या हो जाएगा, ए बी का क्या होगा, नॉर्थ से स्टार्ट किए और ईस्ट में गए तो एन अल्फा ई लिख दिए। ए सी का क्या हुआ, साउथ से स्टार्ट हुआ और ईस्ट की ओर गए तो एस बीटा ई लिख दिए। मतलब सबसे पहले डायरेक्शन लिखना है, फिर एंगल लिखना है, और फिर किधर की ओर गया है वो लिखना है, है ना, किधर की ओर हम मेजर कर रहे हैं। तो बहुत सिंपल है। क्वाड्रेंट की बात करते हैं तो सेकंड क्वाड्रेंट को लिख सकते हैं क्या, एसी क्वाड्रेंट लिख सकते हैं। सेकंड क्वाड्रेंट क्या होगा, साउथ ईस्ट क्वाड्रेंट इसको बोल सकते हैं, एस ई। थर्ड क्वाड्रेंट को क्या बोल सकते हैं, इसको एस डब्ल्यू बोल सकते हैं, south west, south west. Fourth quadrant को क्या बोल सकते हैं, नॉर्थ वेस्ट। बहुत सिंपल था। रेंज बता सकते हैं, रेंज बता सकते हैं, बहुत सिंपल है यार। कोई भी एंगल देखिए ध्यान से, जीरो से नाइन्टी डिग्री वेरी कर रहा है, है ना। तो सेकंड लाइन यही लिखे हैं कि these bearing are observe by surveyor compass. ये जो QBS सिस्टम है कौन सा कंपास में ऑब्जर्व करेंगे, QB सिस्टम, मतलब SURVEYING COMPASS में, सर्वेयर कंपास में, है ना। दोनों को डिटेल में देखेंगे फर्दर, लेकिन अभी आपको ध्यान रखना है कि WCB सिस्टम को में मेजर करता है आपका प्रिज्मेटिक कंपास और QB सिस्टम में मेजर करता है सर्वेयर कंपास, है ना। The bearing of a line varies between zero degree to ninety degree, zero degree to ninety degree. तो ध्यान से देखिए, कोई भी अल्फा, बीटा, थीटा और फाई कोई भी एंगल आप ले लें तो जीरो डिग्री से नाइन्टी डिग्री ही वेरी कर रहा है। तो रेंज क्या हो जाएगा बताइए, सबका जीरो डिग्री से नाइन्टी डिग्री, जीरो से नाइन्टी, जीरो से नाइन्टी, जीरो से नाइन्टी, जीरो से 90, बहुत सिंपल है, है ना। कोई भी एंगल ले लें तो जीरो से 90 के बीच ही लाई करेगा ना वो। अब इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि सर अगर क्वाड्रेंटल Bearing सिस्टम में रहेगा तो उसको QB system में कैसे हम, मतलब आरबी सिस्टम अगर WCB में रहेगा तो QB system में कैसे उसको क्या करेंगे, कन्वर्ट करेंगे, कैसे उसको कन्वर्ट करेंगे, है ना। जैसे सपोज कीजिए एक क्वाड्रेंट वन है, क्वाड्रेंट टू है, क्वाड्रेंट थर्ड है, क्वाड्रेंट फोर है, है ना। तो एक फिगर मैं ड्रा करता हूँ, यहाँ से क्लियर हो जाएगा। अब देखिए, अब ध्यान से देखना है। सपोज कीजिए कि कोई लाइन है जो आपका फर्स्ट क्वाड्रेंट में है, इसको फर्स्ट बोला था, इसको सेकंड बोला था, इसको थर्ड बोला था और इसको फोर्थ क्वाड्रेंट बोला था, है ना। नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट, है ना। फर्स्ट क्वाड्रेंट को क्या था, एन ई था। सेकंड क्वाड्रेंट को क्या बोले थे, एस सी, और थर्ड क्वाड्रेंट को क्या बोले थे, थर्ड क्वाड्रेंट को बोले थे एस डब्ल्यू, और फोर्थ क्वाड्रेंट को बोले थे एन डब्ल्यू, एन डब्ल्यू, है ना, ये बोले थे। अब देखिए सपोज कीजिए कोई लाइन आपका फर्स्ट क्वाड्रेंट में है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में अगर कोई WCB में मेजर करे या QB में मेजर करे, दोनों का वैल्यू क्या होगा, सेम होगा। डब्ल्यू में मेजर करेंगे तो भी क्लॉकवाइज होगा और QB में मेजर करेंगे तो भी क्या होगा, क्लॉकवाइज होगा। मतलब इसमें क्या होगा, जो आपका QB होगा, मतलब QB system में मेजर करेंगे वो same as WCB system हो जाएगा। क्या बात है, मतलब फर्स्ट क्वाड्रेंट में यदि कोई सर्वे लाइन है तो QB मेजर करे या WCB मेजर करे, दोनों एंगल का वैल्यू क्या होगा, सेम आएगा। नाउ अब देखिए, यदि सपोज कीजिए कि कोई, कोई लाइन है जो सेकंड क्वाड्रेंट में है, सेकंड क्वाड्रेंट में, तो सेकंड क्वाड्रेंट में अगर WCB में मेजर, QB में मेजर करेंगे तब तो एंगल ए होगा, ए होगा, लेकिन WCB में मेजर करेंगे तो एंगल क्लॉकवाइज होगा, ए वाला, ए वाला, है ना। अब देखिए तो इस केस में QB बराबर क्या लिखें बताइए, इस केस में QB बराबर क्या लिखें, QB तो आपका ए है, ए वाला पार्ट है QB, है ना। तो ये क्या होगा, 180 में से WCB को क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे, क्योंकि ए क्या है, WCB है, और ए क्या है, QB है, ए क्या है, QB है। तो ए वैल्यू निकालने के लिए ये टोटल 180 डिग्री है, तो 180 में से क्या करेंगे, WCB माइनस कर देंगे, तो QB बराबर इस केस में हो जाएगा 180 डिग्री माइनस W सी बी, सब समझिए न्यूमेरिकल है। चलिए अब देखिए, सपोज कीजिए कोई लाइन थर्ड क्वाड्रेंट में है, कोई लाइन थर्ड क्वाड्रेंट में, ठीक है, तो डब्ल्यू सी में अगर मेजर करेंगे तो यहाँ से क्लॉकवाइज जाएगा, यहाँ से क्लॉकवाइज आएगा, लेकिन यदि आरबी सिस्टम मेजर करेंगे मतलब QB system मेजर करेंगे तब तो यही रहेगा, यही रहेगा, है ना। तो इसमें क्या होगा, 180 में से मतलब WCB में से 180 यदि माइनस कर देंगे, WCB तो आपका ये रहा, यहाँ से स्टार्ट हुआ यहाँ तक गया, है ना। इसमें से अगर हम 180 माइनस कर देंगे तो क्या हो जाएगा, QB आ जाएगा। नहीं, सिंपल है। तो इस केस में QB बराबर क्या हो जाएगा, QB बराबर क्या होगा बताइए, WCB minus one eighty degree, minus one eighty degree है कि नहीं। Now move to the next one. अगर कोई लाइन सपोज कीजिए फोर्थ क्वाड्रेंट में है, किसमें है, फोर्थ क्वाड्रेंट में, जैसे यही लाइन फोर्थ क्वाड्रेंट में, तो WCB में मेजर करेंगे तो आपका क्या होगा, ये होगा, है ना। लेकिन यदि QB system मेजर करेंगे तो, तो निकट वाला होता है, ए वाला, ए QB होगा। तो इस केस में QB और WCB में क्या रिलेशन होगा, 360 में से अगर WCB को माइनस कर दें तो क्या हो जाएगा, QB निकल जाएगा। टोटल कितना होता है 360, उसमें से WCB को माइनस कर दीजिए। क्या बात है, क्या बात है। तो this table is very very important. रटने वाला के लिए टेबल है, समझने वाला के लिए कॉन्सेप्ट है, है ना। अगर आप समझ लेते हैं तो टेबल याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है, टेबल याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है, है ना। ठीक है, बहुत सा बच्चा क्या करता है, इसको रट लेता है, लेकिन रटने की कोई ज़रूरत है क्या, कोई ज़रूरत नहीं है। आप सिंपल फिगर ड्रा कीजिए, सिंपल फिगर ड्रा कीजिए, है ना। फिर से अगर नहीं समझ में आता है तो इसको रिपीट कीजिए, लेक्चर को रिपीट कीजिए, है ना। अब नेक्स्ट क्लास में हम लोग देखेंगे इस पे न्यूमेरिकल। तो यहाँ तो हम लोग देखें कि conversion of WCB into QB, अगर WCB में दिया हुआ है तो उस एंगल को हम QB में कैसे कन्वर्ट करेंगे। अब इस पे न्यूमेरिकल भी करेंगे तो और क्लियर होगा, है ना। इस पे न्यूमेरिकल करेंगे तो और क्लियर होगा। So this is all about today session. मैं आशा करता हूँ कि अच्छे से आप लोगों को समझ में आया होगा। और अभी लेक्चर में डिले हो रहा है, उसका रीज़न ये है कि मैं, मेरे पास अभी टाइम की थोड़ी कमी होती है, अभी एग्जामिनेशन ड्यूटी में लगे हुए हैं हम लोग, है ना, क्योंकि आपका फाइनल ईयर का स्टूडेंट का क्या है, अभी एग्जामिनेशन चल रहा है, है ना। सो थोड़ा सा पेशेंस रखिएगा, आपका सिलेबस में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। सिलेबस आपका टाइम पे जैसे डिटेल में पढ़ाया जा रहा है उसी तरह से पढ़ाया जाएगा और टाइम पे फिनिश होगा, है ना। तो आपका पेशेंस की हमें ज़रूरत है, सख्त ज़रूरत है। सिर्फ आपसे आपका पेशेंस, मुझे सिर्फ आपकी पेशेंस ही चाहिए और कुछ नहीं चाहिए आपसे, है ना। सिर्फ आप पेशेंस रखिए और लेक्चर को देखते जाइए, है ना। So this is all about today session. Thank you for watching, all the best, जय हिंद। मिलते हैं एक नए लेक्चर के साथ।